सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से। माता पिता की जरूरत हमें बचपन में जितनी होती है उतनी ही जरूरत उनको बुढ़ापे में हमारी होती है। रोटी मकान कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन परिवार के साथ रोटी खाना बड़ी बात है। सुख व्यक्ति के अहंकार की परीक्षा लेता है, जबकि दुख व्यक्ति के धैर्य की। दोनों परीक्षाओं में सफल होने पर ही व्यक्ति का जीवन सफल बनता है। Aaj Ka Panchang एक सितंबर दो हज़ार बीस, दिन मंगलवार, भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि सुबह नौ बजकर उनचास मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। धनिष्ठा नामक नक्षत्र शाम चार बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत शतभिषा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट से पाँच बजकर सात मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर एक मिनट से बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा कुंभ राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य सिंह राशि पर रहेंगी। मकर राशि एक सितंबर दो हज़ार बीस, दिन मंगलवार। अगर आप आज रसोई घर में बनने वाले खाने के बारे में सोच रही हैं तो बिल्कुल सही सोच रही हैं। आज आपको कोई विशेष पकवान खाने को मिल सकता है। अपनी सेहत का ध्यान रखें और साफ सफाई बनाए रखें। आपके मित्र को हुई गलतफहमी आज दूर हो सकती है। अप्रत्याशित स्रोतों से आय होने की भी संभावना है। समय प्रतिष्ठा वर्धक है। भाग्य आपके पक्ष में नई उपलब्धियां प्रदान कर रहा है। आप अपने वाक चातुर्य से तमाम बाधाएं पार करके आगे बढ़ेंगे तथा विशेष व्यक्तियों से मुलाकात भी सार्थक रहेगी। आपकी कार्यशैली सराहनीय रहेगी। कार्य क्षेत्र में अधिक मेहनत करने की आवश्यकता भी है। आज के दिन आपके लिए कुछ नई चुनौतियों से भरा रह सकता है। आज काम में आपको कुछ अनचाही रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। किसी बात को लेकर चिंता है तो उसे किसी से शेयर करें, इससे मन भी हल्का होगा और चिंता का हल भी मिल जाएगा। भविष्य को लेकर परेशान ना हो, समय के साथ सब कुछ सुलझता जाएगा।
आप में आज ऊर्जा की कमी नहीं है, इसे उचित दिशा में लगाएं। अपनी सेहत का पूरा ख्याल रखें। सावधानियां। कभी कभी बहुत अधिक सोचने विचारने में लाभ देने वाली स्थितियां हाथ से निकल सकती है, इसलिए योजनाओं के साथ साथ उनको क्रियान्वित करने का भी प्रयत्न करें। किसी भी व्यक्तिगत मामलों में ज्यादा हस्तक्षेप ना करें, इससे आपकी ही साख पर सवाल उठेंगे। लव लाइफ की बात करते हैं। आज आप अपने सभी संबंधों को नए सिरे से शुरू करने के लिए तैयार हैं। इस तरह से पुराने महत्वहीन रिश्तों को भी आप पीछे छोड़ सकते हैं, जिनका काम के साथ कुछ महत्व नहीं रह गया है। या आप अपने प्रयासों से अपनी मौजूदा रिश्ते को नवीनीकृत करके उनमें प्रेम की ऊर्जा का संचार कर सकते हैं। आप इस समय ऊर्जा से ओतप्रोत हैं और आप प्रेम से भरे हुए रिश्ते को अगले स्तर पर ले जाएं। करियर की बात करें तो आज आप बहुत महत्वाकांक्षी महसूस करेंगे। नए अवसर आपके कार्य क्षेत्र में खुलेंगे और आप उनका लाभ लेने के लिए उत्सुक होंगे। धैर्य रखें कि आपकी उत्सुकता आपके सहकर्मियों के बीच ईर्ष्या का कारण न बने, इसलिए सावधान रहें। आपको ये एहसास करने की जरूरत है कि अपनी परियोजनाओं के महत्वपूर्ण क्रियान्वयन के लिए न केवल अपने वरिष्ठ अधिकारियों को प्रभावित बल्कि अपने सहकर्मियों का समर्थन हासिल करना भी बहुत आवश्यक है। सेहत की बात करते हैं। आप पूरी तरह अलग जलवायु वाले किसी स्थान पर यात्रा की योजना बना रहे हैं तो आपको बहुत से सावधानी बरतनी होगी। आप अपनी त्वचा का विशेष ख्याल रखें, वरना आपको बाद में पछतावा हो सकता है। खूब एक्सरसाइज करें और खूब पानी पिए। आज का उपाय, आज आप हनुमान भगवान जी को सिंदूर चढ़ाएं। दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।